नमस्कार दोस्तों, मैं अजय आप सबका autobiography history में स्वागत है। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो।
दोस्तों, narendra modi का जन्म 17 सितंबर 1950 में वडनगर मेहसाणा जिला में हुआ। modi के पिता का नाम दामोदर दास मूलचंद एवं माता का नाम हीराबेन है। narendra modi के पिता बहुत साधारण तेलिया जाति के व्यक्ति थे, जिनके छह संतान भी थे, जिनमें से एक narendra modi था। दोस्तों, narendra modi अपने पिता के साथ रेलवे स्टेशन पर चाय का स्टॉल लगाते थे, जिनकी पढ़ाई पर ज़्यादा रुचि नहीं था। modi जी ने वडनगर से स्कूल की पढ़ाई पूरी की और राजनीतिक विज्ञान में ग्रेजुएशन किया। बचपन से ही modi जी को देश के प्रति प्रेम था। उन्होंने आठ साल की उम्र में ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में अपना पंजीकरण करा लिया था। दोस्तों, उन्नीस सौ सड़सठ में तेरह साल की उम्र में ही narendra modi का जसोबहन नामक कन्या से विवाह करा दिया गया। खैर घर छोड़ने के बाद modi ने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद किया और यहाँ से वे पूरे समय आयोजक के रूप में कार्य करने लगे। देश की विकट परिस्थिति में narendra modi ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जैसे उन्नीस सौ चौहत्तर में भ्रष्टाचार विरोधी और उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर में जब इंदिरा गांधी की सरकार ने आपातकालीन की घोषणा की थी, जिसके सानिध्य में narendra modi ने भी इस विरोध का साथ दिया। दोस्तों, यहीं से narendra modi के राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई, वह उनके जीवन का आधार बना। दोस्तों, उन्नीस सौ पचासी में narendra modi को स्वयंसेवक संघ द्वारा भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी में दाखिल कराया गया। उन्नीस सौ अट्ठासी में narendra modi गुजरात के आयोजन सचिव बने और उन्नीस सौ पंचानवे में बीजेपी को गुजरात के चुनाव में काफ़ी सहयोग मिला, जिसके कारण उन्नीस सौ पंचानवे में narendra modi को राष्ट्रीय सचिव बनाया गया और यहाँ से narendra modi ने नई दिल्ली की तरफ रुख किया। दोस्तों, सन उन्नीस सौ अंठानवे से 2001 तक modi जी महासचिव रहे और narendra modi को उप मुख्यमंत्री के पद के लिए चुना गया, लेकिन modi ने साफ इनकार कर इस्तीफा देने का फैसला किया। आखिरकार narendra modi को मुख्यमंत्री पद के लिए बीजेपी का दावेदार चुना गया और एक सफल मुख्यमंत्री की अपनी छवि को modi जी ने 12 साल तक बनाए रखे। दोस्तों, narendra modi गुजरात के सभी लोगों के चहेते नेता थे। दोस्तों, सन 2014 में हुए आम चुनाव में narendra modi बीजेपी की तरफ से खड़े हुए और अत्यधिक वोटों के साथ विजय रहे। दोस्तों, 26 मई 2014 को भारत के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली और वे भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री बने। दोस्तों, narendra modi के सभी काम सोचे समझे और पहले से प्लान किए हुए होते हैं। ये इस सदी के महान नायक हैं। एक टारगेट फिक्स करके काम करना ही modi जी का सबसे बड़ा गुण है। दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi ने भारत देश को एक नए मुकाम पे ला दिया है। आज भारत देश का नाम दुनिया भर में सम्मान के साथ लिया जाता है। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you दोस्तों। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, बेल को बजाना ना भूलें ताकि अगला वीडियो जो आए सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद।